हमें जैषिक्रिश्न स्वागत आपका सार्थी दिश्ला के साथ कैसे हैं आप झाल मंगल बताते रहा करिए एक छोटा सा कमेंट और मैसेज आपकी आपकी स्थितियां, आपके मन की स्थितियां, आपकी अंदर की स्थितियों को हमें आगवत करा देती है अच्छी होती है तो बहुत प्रसंता होती है कस्ट में होते हैं तो मन करता है कुछ नया करें आपके लिए ताकि आपके कस्टों को दूर कर पाए तो आपका एक छूट ऐसा कमेंट आपका संबंध हमारे साथ और गहरा कर देता है तो बताइएगा जरूर कैसे हैं आप लोग चलिए जी आज कुछ विशेश लेकर आई हूँ वैसे तो इस बारे में आपको पहले भी बहुत कुछ बता चुकी हूँ लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी चीज़ का बस एक ही फायदा है एक इनसान अपने जिन्दगी में असी वर्ष जीता है औस्तन तो यही जीता है ना असी वर्ष की जिन्दगी में वो बहुत सारे करम अलग-अलग करता है बहुत सारे अलग-अलग रिष्टे निभाता है कभी बेटा होता है, कभी भाई होता है, कभी पती होता है कभी किसी का सहपाथी होता है, कभी किसी का मित्र होता है कभी किसी का शत्रू होता है, कभी किसी का साला होता है तो कभी किसी का जीजा होता है, किसी का मामा, किसी का चाचा, किसी का काका, किसी का नाना, अलग-अलग रिष्टे निभाता है, तो एक कोई वस्तू या एक कोई चीज जो प्रकर्ती ने बनाई है, उसके भी तो बहुत तरे के अपने प्रियोग होते हैं, आज कुछ ऐसा ही प पहले चुकि आपकी सार्थी हो इसलिए आपको जीवन के कुछ सत्ते को बताने चली आती हूँ बहुत सारे लोगों के मेरे पास बहुत मैसेज आए कि मा नशा चुरुवाने के लिए कुछ बताईए लोग अगर किसी चीज के एडिक्ट हो जाएं किसी चीज की एडिक्शन हो जाता है नशे के कारण आर्थिक भी बहुत सारी चीजें लोगों को जहलने पड़ती हैं आजकल की नई जनरेशन जो है वो भी नशे के कारण अपने आने वाले भविश्य को बरबाद कर देती हैं कई लोग तो नशे के आदी होकर बहुत सारी चीजों को खराब कर देते है खास करके अपनी जिन्दगी से हाथ दो बैठते हैं एक छोटा सा प्रियास है नशे को आपकी जिन्दगी से दूर भगाने का तो चलिए जी आज मैं आपको यही बताने आई हूँ कि आपको क्या करना चाहिए बहुत छोटा सा उपाय जो मेरे ठाकुजी ने बताया और मैं आज आपको बताने आई हूँ दो तुलसी पत्र किसी भी व्यक्ति के किसी भी तरह के नशे को छुड़वाने में सक्षम हो सकता है कैसे ये जानिये आप मुझ से अगर आपके घर में कोई ऐसा है जो नशे का आदी हो चुका है तो आपको क्या करना है ये क्रिया होगी 11 दिन शुरू होगी एकादशी से और इसको करने के लिए आपको अपने मन को अपने तन को शुड़ करना बहुत जरूरी है जरूरी नहीं कि जो व्यक्ति नशा करता है ये वही करेगा कोई भी कर सकता है जो भी उसका भला चाता है किसी के लिए भाव अच्छे होंगे न तो आप किसी के लिए भी कोई भी प्रयास करेंगे वो उस व्यक्ति को लगी जाएगा दुआ मैं करती हूँ दवा आपके लिए बन जाती है बस यही सोच कर आप ये कारे करिएगा करना क्या है आपको आपको दो तुलसी पत्र लेने हैं और साथ में आपको एक आटे का गोला लेना है आटे को गुत लीजेगा उसमें नमक मत मिलाईएगा उसके अंदर थोड़े से काले तिल मिला दीजेगा उसके उपर दो तुलसी पत्र रख दीजेगा एक जल का कटोरा लीजेगा या कोई भी बड़ा पात्र लीजेगा जिसके अंदर खुला जल हो ठीक है, उसके बाद आप साथ बार हनुमान चालीसा का पार्ट करिएगा साथ बार हनुमान चालीसा का पार्ट करते वक्त आप अपनी पहली उंगली से उसे हिलाते जाएगा जल को हनुमान चालीसा पढ़ते जाएगा और जल को हिलाते जाएगा अब आपने जो दो तुलसी पत्र रखे हैं उसमें से एक तुलसी पत्र उस जल के अंदर डाल के उसे एक डिबी में बंद कर लीजेगा या बोतल में बंद कर लीजेगा जो दूलस्त्रा तूलसी पत्र है वो आप उस पिंड के उपर रख दीजेगा जो आपने आटे का बनाया है और उसे ले जाकर आप चौराये पर छोटी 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 गोलियों के रूप में डालाईएगा छीक है जी ये जो जल आपने अभी मंतरित किया है ये जो जल आपने तयार किया है इसे आप पीडित व्यक्ति को किसी भी तरीके से पिला दीजिए अगर वो दूर रहता है तो ये कारे नहीं हो पाएगा पास में है तो आपको ये कारे कर देना है एकादशी से चालू करके ग्यारा दिन लगातार आपको ये कारे करना है देख लीजेगा आप महिने डेर महिने के अंदर उस व्यक्ति के अंदर अदबुद चमतकारी के रूप से प्रभाव देख लेंगे और उसके नशे की आदत धीरे धीरे करके उतरने लगेगी बहुत छोटा सा बहुत प्रभावकारी उपाए है करेंगे तो जीवन में बदलाब जरूर आएगा चमतकार हो तो यहां पर कमेंट करके और लोगों को लाब देने के लिए जरूर बताईएगा आपको अगर हमारा चैनल अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा मैं चलती हूँ फिर आऊंगी कुछ नया कुछ अलग कुछ अद्बुद लेकर तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा रिष्टों में मजबूती बना के रखेगा अपने साथी के साथ जुड़े रहिएगा प्यार देते रहिएगा प्यार लेते रहिएगा ख्याल रख करिए यह मैसेज करिए अपॉइंटमेंट लेकर अपनी कुणली को डिसकस करिए और अपनी समस्याओं का समाधान मैं जल्द आपसे मिलने आऊंगी तब तक के लिए ख्याल रखेगा अपना मुस्कुराते रहिएगा जल्द मिलेंगे लव यू ओल ठेक केर जैशी सार्थी मात्रिशला जोतिश के क्शेत्र में विश्व विख्यात ताम है जोतिश शास्त्र में PhD मात्रिशिला पिछली 22 वर्षु से जोतिश की सभी परंपराकत विधाओं के साथ साथ अनेक दुरलब गुड़ विधाओं जैसे परचाई एवं लव्ज के अधेन से अपनी सटीक भविश्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं अपनी भविश्यवाणियों के जरिये मात्रिशिला, लोगों को करियर, बिजनेस, प्रेम संबंधी, शाधी में बाधा, कोट केसिज और श्यत्रु बाधा, वशीकरण वास्तु दोश आदी समस्याओं का सही निवारण बता दी है अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन सवार्चुकी मात्रिशिला लगातार 2016 से जोतिश विभूशन अवोर्ड प्राप कर रही है साल 2018 में उन्हें उत्राखंड के मुख्य मंत्री त्रिवेंद्र सेंग रावत ने जोतिश विभूशन अवोर्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्तान में बेस्ट अस्ट्रोलजर के अवोर्ड से नवासा जा जुगा है आपके संस्थान के विद्वान पंडितों द्वारा विशेश उत्सवों एवं संस्कारों पर किये जाने वाले संगीत मय मंत्रों चारण द्वारा अनुष्ठान, हवन, पाठ आदे कर्मकांड, मन मोहलेने वाले होते है मात्रिशला लाखों लोगों को ऑनलाइन सेविसिस के जरिए उनकी समस्याओं का प्रभावशाली निराकरण कर रही है आप अपनी सार्थी मात्रिशला से वेबसाइट www.astrotrishla.com पर या फेस्बुक के माधिम से जुड़कर ऑनलाइन भी कांसिल्टेशन ले सकते हैं वीडियो देखने के लिए जुड़े और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चानल आस्ट्रो त्रिशला या डायल करें 98289 23301 पर